हेलो नमस्कार प्रेंट्स आज बात करने वाले रिवोल्ट आर्वी 400 के बारे में जो कि यह इंडिया के अंदर इसी पहली इलेक्टिक बाइक है जो कि हुई है लोंच इससे पहले आपने इलेक्टिक स्कूटी देखी होगी इलेक्टिक रिक्षा देखी होगी तो यहाँ पर पहली बार इंडिया के अंदर इलेक्टिक बाइक लोंच हुई है जो कि एक पूरी तरीके से इस्पोर्ट लुक दिया हुआ इसको इसके बारे मैं आपको आज ओल स्पेस्टिक्षन बता हुआ क्या रहेगी इसकी प्राइस इसमें आपको कौन से बेटरी देखने को मिलेग एक बार जब चार्जिंग हो जाएगी तो कितने किलमेटर तक सपर तई करेगी तो दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करियेगा इस वीडियो को देखने के बाद आपको और कहीं पर भी रिवोल्ड आर्वी 400 के बारे में कहीं पर भी वीडियो नहीं देखना गया है एक हजार रूपया तो दोस्तों यदि आपको भी बुकिंग करवानी हो तो एक हजार रूपया में बुकिंग अभी हो जाएगी और दोस्तों बात करना चाहूं इस गाड़ी के अंदर एक इस पेसल फीचर की जिसका नाम है माई रिवॉल्ट एप्स या कहूं यह एक अप्लिकेशन है जो कि अपने मुबाइल में चलती है और इस अप्लिकेशन के अंदर अपनी जो बाइक होती है वो पूरी कंट्रोल होती है आप मुबाइल से ही गाड़ी को इस्टाट कर पाएंग तक का रफ्तारता ही करेगी जो कि मेरे सबसे बहुती लाजवाब है बात करना चाओं डिस्प्ले की तो दोस्तो इसमें आपको एक डिजिटल डिस्प्ले देखने को मिलेगी जा कहूं फ्रंट एंड बेक में आपको LED लाइट देखने को मिलेगी जो कि आपकी गाड़ी को एक स्पोर्टी लूग बनाने में कापी मददगार होती है खक्रना चाओं गाड़ी के साउन के बारे में तो दोस्तो विसे ओड्हेडी इलेक्रिक कोई भी सादन कोई भी आवाज नहीं करता है या कोई भी आवाज नहीं करता है इस तरीगे से कंपणी ने इसमें एक बतला देखने को मिलेगा बात करने चाहूं मैं बेटरी की तो दोस्तो आपने lithium-ion बेटरी का नाम तो सुना ही होगा तो इसमें lithium-ion बेटरी को लगाया गया है इस बेटरी की खास विसेस्ता आपको ओल्डेडी पता होगी यह removable बेटरी है आप इसको बाहर निकालके भी चार्जिंग कर सकते हो और इसको जब चार्जिंग होगी तो बहुत ही कम समय के अंदरे complete charging हो जाती है या क्यों एक से दो घंटे के अंदरे completely charging हो जाती है आत करना चाहूं front and back टायर की तो इसमें आपको दोनों tubless टायर देखने को मिलेंगी और एक special feature और इसमें दिया गया है आप इसको जिस परकार आप अपने कार को start कर सकते हो बटन से stop and off करते हो उसी तरीके से आप इस bike को भी आराम से बटन से start and off कर पाऊगे यह feature भी बहुती खास है तो friends यह थी इसके कुछ खास-खास specification जैसे ही यह गाड़ी market में आएगी मैं इसका एक वीडियो और आपको बना के बता दूँआ वीडियो अच्छा लगने पर like, comment और subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा